Capital sharp edge letter draw करना बहुत ही सिंपल है और इजी भी है। इसमें क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे मैंने ए से लेकर जेड तक normal normal capital letters draw किए हैं और ये कैपिटल लेटर्स को हम लोग शार्प एज लेटर्स में कैसे फॉर्म करेंगे ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। या इसमें से बहुत लेटर चेंज नहीं होने वाले, जैसे कि ए लेटर है जो ऑलरेडी तीन स्ट्रेट लाइन की मदद से बना है, तो इसमें ज़्यादा कुछ चेंज होने वाला नहीं है। जो भी लेटर स्ट्रेट लाइन से बने हैं, कर्व्स उसमें नहीं है, तो वो लेटर ज़्यादा चेंज होने वाला है नहीं। बस जो भी लेटर्स है जैसे कि बी है, सी है, डी है, जो राउंड शेप और कर्व शेप से बने हुए हैं, तो वो लेटर्स थोड़े बहुत चेंज होने वाले हैं। तो हम लोग ए से स्टार्ट करेंगे। ए में कुछ चेंज होने वाला है नहीं, जैसे ए है वैसे मैंने यहाँ पे लिख था। अभी बी को मैं कैसे ड्रॉ करूँगा, ये बी की आ गई स्ट्रेट लाइन और जो राउंड शेप है बी का इसको मैंने ऐसे ट्रायंगल में कन्वर्ट करूँगा, तो ये हो गया बी। सी को क्या करेंगे, ये जो कर्व है उसको मैंने मिनिमाइज किया और वो एंड वाला टेल है उसको मैंने स्ट्रेट किया। डी को भी बी जैसे ही करेंगे, ये स्ट्रेट लाइन आएगी और ये ट्रायंगल फॉर्म होगा। ई को आप एज it is भी लिख सकते हैं या उसका जो लेग है पहला उसको थोड़ा सा ऊपर कर सकते हैं, तो ये दो लाइन सेम रहेंगी, बस उसका लेग थोड़ा सा ऊपर कर सकते हैं, या सीधा रखेंगे तो भी कुछ उसमें चेंज नहीं है। एफ भी सेम ही आएगा। जी में क्या करेंगे, जी जो कर्व था यहाँ पे उसको मैंने स्ट्रेट लाइन एक दो और ये तीन स्ट्रेट लाइन की वजह से ये कर्व को मैंने डिफाइन किया और ऐसे बन गए जी लेटर। एच भी सेम आएगा, आई भी सेम आएगा। आई के जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है टॉप एंड बॉटम का उसको आप तिरछा भी बना सकते हैं थोड़ा सा, तो कुछ ज़्यादा चेंज नहीं है। जे भी ऑलमोस्ट सेम है, बस इसका जो एंड वाला जो कर्व है उसको मैंने स्ट्रेट कर दिया। के भी सिमिलर ही आएगा। एल एल का जो लेग है उसको आप थोड़ा सा ऊपर ऐसे बना सकते हैं, तो ये एल हो गया। एम में भी कुछ चेंज होने वाला नहीं है, सेम ही आएगा। एन भी सेम आएगा। और ओ है, ओ ये राउंड है, इसको हम लोग ये थोड़ा सा राउंड, तो ये ओ हो गया। ये ऊपर वाला राउंड पार्ट है उसको मैंने कर्व को बहुत कम कर दिया और इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया। पी को भी बी जैसे ही बनाएंगे।
ये बन गया P। अभी Q हम लोग ड्रॉ करेंगे। Q मतलब O में कैसे हम लोगों ने ये ऊपर वाला कर्व जो है वो कम किया था और उसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन किया था। इसमें भी सेम हम लोग फंडा यूज़ करेंगे कि कम किया मैंने, ये स्ट्रेट से कनेक्ट किया और ये ऐसे Q हो गया। R को P जैसे ड्रॉ करेंगे हम लोग, ये हो गया R। अभी S को हम लोग ऐसे सीधा, एक सीधा लाइन, एक सीधा लाइन, ये हम लोग का S बन गया। ये हो गया। T में भी कुछ चेंज नहीं है। U को आप क्या करें कि U का जो छोटा लेटर रहता है, स्मॉल लेटर रहता है, उसको सेम ड्रॉ करें, बस उसको थोड़ा सा मोटा ड्रॉ करेंगे तो ये कैपिटल U हो गया। अगर मैं U को ऐसे स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट कर दूंगा तो वो सिमिलर V जैसा दिखेगा। इसके वजह से हम लोग स्मॉल लेटर है उसको बड़ा लिखेंगे तो वो कैपिटल U consider करना किया जाएगा। V में भी चेंज नहीं है, W भी सिमिलर ही आएगा, X भी सिमिलर ही आएगा ऑलमोस्ट, Y भी सेम, और Z को आप थोड़ा सा ऐसे करके लिख सकते हैं, या सिमिलर लिखा तो भी कुछ चेंज नहीं है। तो ऐसे A से लेके Z तक हम लोग शार्प एज कैपिटल लेटर्स बनाते हैं। ये लेटर बहुत ही सिंपल है और आप इजीली इसे बना सकोगे, या अगर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है तो थोड़ी बहुत प्रैक्टिस से आप इजीली इसे बना सकते हो। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और इसे हैंडराइटिंग में भी यूज़ करके देखिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ये वीडियो को लाइक और शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।